हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज के डेट में Warzone mobile version launch हो चुका है और अगर आपके डिवाइस में सपोर्ट नहीं कर रहा है, आप play store पे सर्च करने जा रहे हो, हो सकता है उसमें शो ही नहीं कर रहा होगा, या फिर अगर किसी के में से लिंक कॉपी करके या फिर क्रोम से इसको download करने का कोशिश करोगे तो your device isn't compatible with this version करके एरर आ जा रहा होगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो आपको बताने वाला हूँ। आपका प्रॉब्लम हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। बस इस वीडियो में जितना तरीका बताऊंगा उन सबको आपको अप्लाई करना है, आप भी अपने मोबाइल में इस गेम को आराम से खेल पाएंगे। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके play store में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा होगा या फिर आपके में शो ही नहीं हो रहा होगा, मान लीजिए आपके में शो नहीं हो रहा होगा, तो उस कंडीशन में आप डायरेक्ट ये काम कर सकते हैं। गूगल का जो क्रोम ब्राउजर होता है या फिर गूगल में ही डायरेक्ट सर्च कर लीजिएगा, Warzone mobile play store लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर ये वाला सर्च में आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसमें से इंस्टॉल के बटन पे आपको क्लिक करना है, फिर यहाँ मोर इन्फो पे जाएंगे, play store में रिडायरेक्ट कर देगा और यहाँ पर लिखा हुआ आपके मोबाइल में भी शो हो जाएगा your device isn't compatible with this version. ठीक है, तो ऐसा प्रॉब्लम आपके में आ रहा होगा ना, उसका एक दो कारण मैं आपको बताता हूँ। पहली बात तो अगर आपके play store में कुछ ग्लिच है, मान लीजिए आप दूसरे मोबाइल में भी play store को यूज किए होंगे इसी आईडी से और उसके बाद इस मोबाइल में आप स्विच किए हैं, तो हो सकता है उसी मोबाइल का मॉडल नंबर अभी भी play store में मतलब कुछ ग्लिच हो सकता है। ठीक है, ऐसा पॉसिबिलिटी कम है लेकिन हो सकता है। तो उसके कारण भी आपके में your device isn't compatible with this version show हो सकता है, मतलब आपके पुराने डिवाइस को ही ये समझ रहा होगा। तो उस कंडीशन में उसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले होम स्क्रीन में आना है, आपका play store का आपको क्लियर ऑल डाटा करना पड़ेगा, play store को लॉन्ग टैप करना है, ऐप इन्फो में जाना पड़ेगा और अगर आपके में क्लियर ऑल डाटा सामने ही दिखाई देता है तो उसमें आपको क्लिक करना है, नहीं तो यहाँ पर मेरा रियलमी का मोबाइल है तो इसमें स्टोरेज यूज करके दिखाई दे रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है और क्लियर डेटा के ऑप्शन में आपको क्लियर कर लेना है इसको। अब इतना करने के बाद आपको play store को फिर से ओपन करना है। play store को आप ओपन करेंगे तो फिर से यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा। अगर ये आपके में कंफर्टेबल हो गया होगा तो आपके में सर्च में ही आ जाएगा डायरेक्ट, लेकिन मेरे में सर्च में नहीं आया, इसी कारण से फिर से मैं क्रोम ब्राउजर से ही इसमें जा रहा हूँ पेज में। अब देखते हैं इसमें वो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। ऐसे आपको करके देखना है, ठीक है, मेरे में हुआ रहे या ना हुआ रहे, हो सकता है आपके में हो जाए, इसी कारण से बोल रहा हूँ जो जो स्टेप बता रहा हूँ उन सबको आपको फॉलो करना है। तो यहाँ पर देखो अभी भी इसमें सेम टू सेम वही प्रॉब्लम आ रहा है। तो अगर डिवाइस कंफर्टेबल नहीं है उसका मतलब ये है दोस्तों, हो सकता है आपके में स्टोरेज की कमी हो या फिर आपका रैम फुल हो जिसके कारण से डिवाइस कंफर्टेबल नहीं है बताया जा रहा है। ठीक है, तो अभी के टाइम पे ये गेम जो है play store में आपको डेढ़ ही जी बी का दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये डेढ़ जी बी का नहीं है, साढ़े छः जी बी का गेम है। इसमें शुरू में ही साढ़े छः जी बी से ज़्यादा आपके में मेमोरी खाली होना चाहिए तभी ये इंस्टॉल होता है। मेरे एक मोबाइल में सपोर्ट कर रहा है उसमें मैं करके देखा हूँ। डेढ़ जी बी तो play store से आपका download होगा और उसके बाद five G B fifty four M B जो है गेम को ओपन करते रहोगे ना उसी समय शुरू में ही download होगा। अगर उसको download नहीं करोगे तो आपका गेम ओपन ही नहीं होगा। तो इसी कारण से हो सकता है आपका डिवाइस कंफर्टेबल नहीं है बताया जा रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपना मेमोरी खाली करना है और जितना भी एप्लीकेशन है जो बड़ा बड़ा एप्लीकेशन है जैसे कि फ्री फायर वगैरह आप यहाँ पर इंस्टॉल है, ठीक है, तो ये थोड़ा बड़ा एप्लीकेशन है जिसमें ज़्यादा मेमोरी भरा रहता है। देखिए मैं दिखा भी देता हूँ आपको, ऐप इन्फो में जाएंगे ना तो यहाँ पर स्टोरेज इसका देख लीजिए 1.28 जीबी ये यूज किया हुआ है। तो ऐसे ही बड़ा बड़ा जो एप्लीकेशन रहेगा उन सबको आपको डिलीट करना है, उससे आपका रैम भी फ्री होगा और साथ ही साथ आपका स्टोरेज भी फ्री होगा। तो ऐसे बड़ा बड़ा एप्लीकेशन होगा तो उन सबको आपको डिलीट करना ही पड़ेगा। और उसके बाद आपका मेमोरी में अगर ज़्यादा वीडियो अगर है जो ज़्यादा जीबी का बना हुआ है उन सबको आपको देख देख करके डिलीट करना है। अगर कोई मूवी रखा होगा उन सबको आपको डिलीट करना है, उससे स्टोरेज बहुत ही जल्दी फ्री होता है। और साथ ही साथ जितना एप्लीकेशन है जैसे कि फ़ोन पे भी बहुत ज़्यादा स्टोरेज को कैप्चर करता है, यहाँ पर माई जियो एप्लीकेशन भी, तो ऐसे ऐसे एप्लीकेशन को आपको डिलीट करते जाना है जो आपका रैम को फ्री करे। और उसके बाद आपको अपना मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन करना ज़रूरी है, क्योंकि स्विच ऑफ करके ऑन करते हैं तो जितना भी हमारा एप्लीकेशन होता है जो रैम को यूज करते रहता है वो सब बैकग्राउंड से पूरा पूरा क्लियर हो जाता है, जिससे रैम एक ही बार में पूरा फ्री हो जाता है। तो स्विच ऑफ करके ऑन करना है, पहले एप्लीकेशन को डिलीट करना है, फिर ऑन ऑफ करना है मोबाइल को, उसके बाद तुरंत आपको play store को ओपन करना है और उसके बाद सर्च करके देखना है। अगर रैम और स्टोरेज के कारण ये प्रॉब्लम आपके में आते रहेगा तो ये प्रॉब्लम आपके में हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो चुका रहेगा, आपके में इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा और आप आराम से download करके खेल सकते हैं इस गेम को। लेकिन अगर आपके में प्रोसेसर ही ऐसा लगा है जो सपोर्ट ही नहीं कर रहा है, जैसे इसमें हेलियो 90 प्रोसेसर लगा है, इसी कारण से इसमें मैं स्टोरेज और रैम को भी खाली करने के बाद भी इसमें सपोर्ट नहीं किया। तो अगर आपके में रैम अच्छा होगा उसके बाद भी इसमें प्रॉब्लम आ रहा होगा, तो ये जो सोल्यूशन बताया इन सबको आपको अप्लाई करना है, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। और अगर रैम या फिर प्रोसेसर ही कम है आपके मोबाइल में तो इसका कोई भी सोल्यूशन नहीं है। आगे चल के हो सकता है नया वर्जन आएगा जो सभी डिवाइस में सपोर्ट करने लगेगा, लेकिन अभी के टाइम पे यही है। और हो सकता है आपका मोबाइल बहुत ही लो एंड होगा और उसमें चल भी रहा होगा तो क्रैश का प्रॉब्लम या फिर लेग का प्रॉब्लम आ रहा होगा, तो उसके लिए भी मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से रखिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा दोस्तों, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, वीडियो को लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए यार अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो के साथ, अभी के लिए सभी को बाय बाय।